हाई गेस बीटाउन हब चैनल में आप सभी कस फागते आज अमारी इस बीडियो में हम बात करेंगे क्रिस फॉर मोवी से जुड़ी कुछ लेटेस्ट अब्लेट के बारे में तो दोस्तो बीडियो श्टार्ट करने से पहले अपने इस चेहल को अभी तक सस्क्राइब नहीं कि इसमें हाल में उनकी वर्ड टू मुवी की शुटिंग चल रही है जिसमें उनके साथ पहली बात जुनियर एंटियर देखने को मिलेंगे उनका जो फॉस्ट सिक्वल वर आया था इसमें टाइकर श्रॉफ नजर आये थे पर अब दूसरे सिक्वल में जुनियर एंटियर है और इनी के साथ उनकी एक्ट्रेस केरा अडवानी है और हल में बहुत ही जोरो जोरो से इस मुवी के शुटिंग चल रही है और आये दिन कुछ ना कुछ अपडेट आती ही रहती है इस मुवी से जुड़ी और इसी के साथ रिती क्रोसन की कोई और मुवी की चलचा हो रही ह साल दोज़ा 13 मीस प्रेंचेसी की क्रिस 3 रिलीस हुई थी बीते 11 सल से लगा था क्रिस 4 को लेकर चर्चा होती रही है फेंस को भी इनका बेस अबरी से इंतसार है इसी बीच अब तक जो क्रिस प्रेंचेसी के टीनो सिक्वल आए है उनके पिता जी राकेश रोसा ने डायरेक्शन दिया है लेकिन अब जाका खबरे ये भी थी कि इस मुवी का जो डायरेक्टर है वो बदल जाएगा और सिद्धार आनन्द को इसकी कमान संभलने का जिम्मा सौपा गया है वो वर, पठान और फाइटर जैसी मुवी बना चुके है इसी के साथ ये भी कंफर्म कर दिया गया है कि रितिक रोसान एक बार फिल से सुपर एरो बनकर धमाल मचाएंगे और दर्सों को के दिलों में जो पहली वाली छाफ है वो फिल से उभर कर बार आएगी फिल्म को लेकर 2021 से बात चल रही है 2021 में रितिक रोसान ने अपने बड़े पर फेंस को इसारा दिया था तब उन्होंने क्रिस का मास्क दिखाया था इसे बीच ऐसे भी चर्चाती की राकेश रोसन के स्वास्तिय समन्दी परिश्यानियों के कारण क्रिस फॉर में देरी हो रही है लेकिन अब सिदार्थ आनन ने इस पर विराम लगा दिया है और उन्होंने ये कहाए कि क्रिस फॉर पर काम चल रहा है क्रिस फॉर बहुत ही जल्द आएगी पर ऐसी आएगी कि अगले तीन सिक्वल से भी हट कर रहेगी इसकी कहानी भी और साथ में इसकी स्टार कास्ट भी चेंज होते भी देखने को मिल जाएगी क्रिस फॉर में हमारा सुपर हेरो अंत्रिक्ष की यात्रा करेगा अब 2024 में जहां क्रिस फॉर के परिल प्रोडॉक्षन का काम पूरा कर लिया जाएगा तो महीं 2025 में इनकी शूटिंग भी स्टार्ट की जाएगी और फिर हमें 2026 के एंड तक ये मुवी देखने को मिल सकती है तो दोस्तों आप भी ये मुवी देखने के लिए कितना इंतसार करें में कमेंट बॉक्स में लिखकर जर बताए और आगे इस मुवी से जुड़ी और भी लेटेश अपडेट जानने के लिए बी टाउन हब चैनल को सब्सक्राइब जर रुका दिए